Students, आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक बेहतरीन प्रोस जिसको लिखा था apjabdulkalam इन्होंने, a lesson my father taught me. A lesson my father taught me इसको पहली दफ़ा wings of fire में पब्लिश किया गया। Wings of fire apjabdulkalam की ऑटोबायोग्राफी है। इसके अंदर ये एक छोटा सा प्रोज है जिसे हमें इंस्पिरेशन मिलता है। एक बेहतरीन प्रोज जो apjabdulkalam की जीवनी में से है। A lesson my father taught me.
A lesson my father taught me, इस प्रोस को wings of fire नाम के ऑटोबायोग्राफी में लिखा गया था, जो ऑटोबायोग्राफी है apjabdulkalam की। इसको हम शुरू करते हैं। What did I learn from my father, कि मैं अपने पिता से क्या सीखा, उन्होंने उन्हें क्या सिखाया। It's this work with integrity and succeed with integrity, कि उन्होंने उन्हें यह सिखाया कि काम करो मेहनत से और सक्सेस भी हो तो सिर्फ मेहनत से। सक्सेस का दूसरा कोई भी ऑप्शन नहीं मेहनत के अलावा। It is indeed a great experience for me to remember my parents, my father who lived 103 years, mother 93 years, कि उन्हें, उन्हें अपने पिता और माता इन दोनों को याद करने में बहुत अच्छा लगता है। ये उनके लिए बहुत बड़ा अनुभव है क्योंकि उनके पिता उनके साथ 103 वर्ष रहे, उनकी माता उनके साथ 93 इयर्स रही। मतलब for both of them I was their last child, a dear lovable child among my four brothers and sisters. कि हम चार भाइयों में से और एक बहन में से मैं सबसे छोटी संतान थी जिसे सभी प्यार करते थे। Our was a full fledged joint family and even now continues to uphold that tradition. कि हमारी एक बहुत बड़ी जॉइंट फैमिली थी और अभी भी उस जॉइंट फैमिली का ट्रेडिशन चलता आ रहा है। When Prabhu Chawla asked me if I could write about an important event in my life which may touch some hearts because of its poignancy or happiness quotient, what popped up in my mind was the present dynamics of the nation and concern of millions of citizens led me to share the love I have seen from my parents most of the time, and simultaneously I was compelled to learn with parental concern.
कि एक दफ़ा प्रभु चावला ने मुझसे पूछा कि अपने ज़िंदगी में एक महत्वपूर्ण घटना के बारे में आप बता सकते हो जिसमें खुशी भी हो, जो दिल को भी छू ले, ऐसी कोई घटना हमसे आप शेयर कीजिए। ऐसा प्रभु चावला जी ने, जो एक पत्रकार है, उन्होंने apjabdulkalam से पूछा। ये सवाल उनको बहुत ही ज़्यादा, अ, असमंजस में डाल दिया था, क्योंकि उनके ज़िंदगी में सिर्फ एक किस्सा नहीं, ऐसे हज़ारों किस्से थे जो उनके माता-पिता के साथ उनकी ज़िंदगी में हुए थे। उनके इस सवाल ने apjabdulkalam को उनके माता-पिता से मिले हुए प्यार को लोगों तक पहुंचाने की बात कही। Let me share that event that happened in my life more than 7 decades ago. वो कहते हैं कि चलो प्रभु चावला जी, मैं आपसे मेरी ज़िंदगी में हुआ एक किस्सा शेयर करता हूँ। किस्सा था 70 साल पहले का, 70 साल पहले का, यानी कि 7 डिकेड्स एगो, ऐसे वो कहते हैं। My father जनाब अवुल पाकिर जैनुल आबिदीन, हम जो कहते हैं ना एपीजे, एपीजे का फुल फॉर्म है अवुल पाकिर जैनुल आबिदीन। तो apjabdulkalam कहते हैं my father जनाब Avul Pakir Jainulabdeen taught me a great lesson when I was young boy, it just after India got independence. कि वो कहते हैं कि उनके जो फादर है जनाब अवुल पाकिर जैनुल आबिदीन, इन्होंने उन्हें एक लेसन सिखाया। लेसन था वो जब 10 साल के थे, जब भारत को स्वातंत्र मिलने के लिए सिर्फ कुछ ही वर्ष हुए थे। At the time panchayat election took place at my native Rameswaram in coastal Tamil Nadu, my father was elected as a board member. कि तब पंचायत इलेक्शन की शुरुआत हो रही थी। उस वक्त पंचायत इलेक्शन थे गांव में, और उस इलेक्शन में जो apjabdulkalam के जो फादर है वो बोर्ड मेंबर इलेक्टेड हुए थे, वो जीत गए थे। और उसी दिन the same day he was also made the president of the civic body, और उसी वक्त उन्हें उस सिविक बॉडी का प्रेसिडेंट भी बना दिया गया। Rameswaram was then a beautiful place with a population around 30,000 people. If my father was elected president of the panchayat board, it was not because he hailed from a particular community or spoke a particular language or belonged to a particular economic stand.
वो कहते हैं कि रामेश्वरम में तीस हज़ार से ज़्यादा लोग रहते हैं। उनके फादर जो पंचायत चुनाव जीते हैं वो सिर्फ किसी एक कम्युनिटी के नहीं है, किसी एक नहीं है, वो पूरे तीस हज़ार लोगों के वहाँ पर प्रेसिडेंट है, ऐसे वो कहता है। पूरे तीस हज़ार लोगों के प्रेसिडेंट है, ऐसे वो कहते हैं। He was elected only on the basis of his nobility of his mind and for being a good human being. कि वो जीते गए सिर्फ और सिर्फ उनके दिमाग की वजह से, उनकी सच्चाई की वजह से और उनकी ईमानदारी की वजह से और उनकी इंसानियत की वजह से। I would like to narrate one incident that took place on the day he was elected president of the panchayat board. मुझे आपसे वो किस्सा शेयर करना है जो उसी दिन, जिस दिन उनके फादर जीत के आए थे पंचायत इलेक्शन में, उसी वक्त उसी दिन एक चीज़ एपीजे के साथ हुई थी। I was at that time studying in school. Those days we did not have electricity. कि उस वक्त हमारे गांव में इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी और मैं स्कूल में पढ़ रहा था। We used to study under the lamps that were lit on ration kerosene. I used to read the lessons loudly. One night I hear a knock at the door. Those days none in Rameshwaram never used to lock the door. कि उनके घर में उस वक्त इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी और राशन दुकान से मिलने वाला केरोसिन ऑयल यानी कि रॉकेल, इसके ऊपर वो लैम्प जलाते थे और उस लैम्प के अंदर बैठ के apjabdulkalam पढ़ाई करते थे और ज़ोर ज़ोर से अपना लेसन पढ़ते थे। पर उस रात शाम में उनके दरवाज़े के ऊपर किसी ने दस्तक दी, किसी ने नॉक किया दरवाज़े को और उस वक्त रामेश्वरम में कोई भी अपने दरवाज़े को, अपने डोर को कोई भी लॉक नहीं करता था, क्योंकि सभी को लगता था सब अच्छे लोग हैं, इसलिए चोर उचक्कों का किसी को डर नहीं था। Somebody opened the door, came in and asked me where my father was. कि कोई मेरे घर में दरवाजे से आया और मुझसे पूछा कि तुम्हारे फादर कहाँ है। I told him that he had gone for evening namaz. At this he said, I have bought something for him. Can I keep it here?
कि उसने मुझसे पूछा कि तुम्हारे फादर कहाँ है, तो मैंने उनसे कहा कि मेरे फादर नमाज के लिए गए हैं, शाम की मगरिब की नमाज के लिए उनके फादर गए हुए थे। उसने मुझसे पूछा कि मैं ये जो चीज़ लाया हूँ मैं इस जगह पे रख सकता हूँ क्या? I shouted for my mother to get her permission to receive the item, but she was also on the namaz and gave me no response. कि मुझे लगा कि मैंने अपनी माता जी से परमिशन ले लेनी चाहिए और मैंने अपनी माता को आवाज़ लगाई, पर वो भी नमाज़ पढ़ रही थी और उन्होंने मुझे भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। उस वक्त मैं सोच में गिर गया कि मैं ये रिसीव करूं या नहीं। But finally I ask the person to leave the item on the cot. After that I continue with my studies. और आखिरकार मैंने उस इंसान को कहा कि अपने जो भी चीज़ लाई है उस कॉट पे रख दो, और वो ख़ुद पढ़ाई करने के लिए लग गए। वो उस सामान को वही कॉट पे रख कर चला गया और apjabdulkalam पढ़ाई करने के लिए लग गए। वो आगे कहते हैं, which meant I resume reading aloud from my study books, fully concentrating on my studies. जब मैं पढ़ाई करता था तो ज़ोर ज़ोर से पढ़ता था, मेरी पढ़ाई के ऊपर पूरा कंसंट्रेशन होता था। Soon my father came in. He saw a tambulum, that means plate, kept on the cot. He asked me, what is this? कुछ ही पलों बाद मेरे पापा वहाँ पर आए और उन्होंने एक टेम्बुलम देखा, यानी कि प्लेट, और मुझसे पूछा कि ये क्या है कलाम। He asked me, who has given this? उन्होंने पूछा कि ये किसने दिया है तुम्हें। I told him that somebody came and had left it for him. कि मैंने उनसे कहा कि कोई तो इंसान आया था, वो ये आपके लिए रख के गया है। He opened the cover of the tambulum and found there was a costly dhoti, that means angavastram, besides some fruits and sweets. There was also a slip that the person had left behind. कि उस प्लेट में, उस टेम्बुलम में अंगवस्त्रम थे, यानी कि कपड़े थे, कुछ फ्रूट्स थे, कुछ स्वीट्स थे। और ये सब चीज़ देख के जनाब अबुल पाकिर है, उन्हें गुस्सा आ गया, यानी कि apjabdulkalam के फादर को गुस्सा आ गया। The sight overall upset my father for the first time in my life. I saw him very angry. He also turned out to be the first time I got a thorough beating from him.
कि मैंने मेरे पिताजी के हाथ से पहली दफ़ा उस वक्त मार खाई। मैं उनका बहुत प्यारा बच्चा था, पर उन्होंने मुझे फटकार लगाई, मुझे मारा। मैं अपनी ज़िंदगी में पहली बार उन्हें इतना गुस्सा देख रहा था। I got frightened and started weeping. My mother came in, embraced and consoled me. At this, my father came and touched my shoulder with affection and advised me not to receive any gift without his permission. कि जब उन्हें उनके पिताजी मार रहे थे तब उनकी माता वहाँ पर बीच में आ गई और पूरे घर का वातावरण चेंज हो गया। उनके पिताजी उनके पास आए, उनके शोल्डर को पकड़ा और बहुत प्यार से उन्हें कहा कि मैं तुम्हें एक एडवाइस देता हूँ कि आज के बाद ज़िंदगी में कभी भी किसी से कुछ भी लेना हो तो तुम्हें मेरी परमिशन लेनी पड़ेगी। मेरी परमिशन के बिना तुम किसी से कोई गिफ्ट नहीं लोगे, ऐसा उनके पिता ने उनसे कहा। He quoted an Islamic hadith which state that when the Almighty appoints a person to a position, he take care of his provision. If a person takes anything beyond that, it is an illegal gain. वो कलाम के पिताजी ने उन्हें एक इस्लामिक हदीस दिखाई। हदीस ये इस्लाम में बताई गई चीज़ों को है। हदीस यानी इस्लाम में बताई गई चीज़ों को कहते हैं। इस्लाम के अंदर जो चीज़ों को मानना चाहिए वो हदीस है, जो करना चाहिए वो सुन्नत रसूल है। यानी कि निर्माता, इस पूरी दुनिया का निर्माता किसी को पोजीशन देता है, किसी को कोई पद देता है, तो उस पद के ऊपर अगर वो कोई भी चीज़ उस पद की वजह से उसे मिल रही है, उस पोजीशन की वजह से मिल रही है, तो वो पाप की कमाई है, ऐसा वो कहते हैं, जो कि हराम है। ऐसा उनके पिता यानी कि apjabdulkalam के पिता apjabdulkalam से कहते हैं। Then he told me that it is not a good habit to take gifts. उन्होंने उन्हें कहा कि गिफ्ट्स लेना ये अच्छी बात नहीं है। For they are always accompanied by some purpose and are dangerous that way. कि गिफ्ट्स जो भी होते हैं ये बहुत डेंजरस होते हैं।
It is like touching a snake and getting the poison in turn. This one lesson stand out always in my mind, even now when I am in my 70s. क्यों उनके पिता ने उन्हें सिखाया था कि ये जो गिफ्ट्स होते हैं वो ऐसे होते हैं कि सांपों को खुद हम टच कर रहे हैं, किसी सांप को हम छुएंगे तो ज़रूर है कि उसका जहर हम में आ जाएगा, और ये उसी तरह है। आज वो जब 70 साल के हो चुके हैं तब भी वो इस लेसन को भूले नहीं हैं। That good old incident taught me a valuable lesson for my entire life. It got deeply embedded in my mind. Even now when a person appears before me with a gift of whatever shape of color, my body and mind shuddered. कि आज भी मैं 70 साल का हो चुका हूँ, पिताजी ने मुझे सिखाया था वो मैं आज भी भूला नहीं हूँ, और आज भी कोई मेरे सामने किसी भी प्रकार का गिफ्ट, किसी भी प्रकार का तोहफ़ा लेके आता है तो मैं डर जाता हूँ। I would like to mention one more thing. Manusmriti state that by accepting gifts the divine light in the person get existence. Manusmriti में भी पढ़ा था कि गिफ्ट्स किसी से लेना वो अपनी आत्मा को ख़राब करना है। Manu warns every individual against accepting gifts for the reason that it places the acceptor under an obligation in favor of the person who gave the gifts. Manusmriti हर तोहफे को स्वीकार करने के खिलाफ चेतावनी देता है हमें। वो कहता है कि किसी प्रकार का उपहार, किसी प्रकार का गिफ्ट, तोहफा ये हमें लेना नहीं चाहिए। गिफ्ट्स देने वाला हमसे कोई ना कोई काम निकालना चाहता है, इसीलिए ही वो गिफ्ट देगा, वरना वो बेवजह हमें गिफ्ट देने के लिए नहीं बैठा है। That ultimately it result in making a person to do things which are not permitted according to law. कि गिफ्ट दे के कोई भी अपना काम निकालना चाहेगा, वो ऐसे काम भी निकाल सकते हैं जिसे कानून इजाज़त नहीं देता। Even I am now in the 18th orbit around the sun. This bit of childhood inspiration has a special significance in my life. Often the unique lesson one derives in the early days of life are the governing force that steer the value system in all thoughts and actions. कि वो कहते हैं कि आज वो 80वीं क्लास में है, यानी कि वो इस दुनिया को ही क्लास कह रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि आज वो 80वीं क्लास में रहने के बाद भी वही चाइल्डहुड है, वही इंस्पिरेशन उनके अंदर है।
और इस चीज़ को वो भूलना नहीं चाहते जो उनके साथ हुई है। अक्सर जीवन के शुरुआती दिनों में जो भी सबक मिलते हैं वो सबक हमें आखिरी सांस तक याद रहते हैं, ऐसा वो कहते हैं। So do not be carried away by any gift, specially which comes with a purpose, through that one definitely loses personality greatly. कि हमें किसी भी प्रकार के गिफ्ट्स नहीं लेना चाहिए, किसी के किसी भी प्रकार के उपहार नहीं लेने चाहिए, तोहफे नहीं लेने चाहिए, क्योंकि उस तोहफ़ों के साथ, उस गिफ्ट्स के साथ कोई ना कोई उद्देश्य, कोई ना कोई मतलब ज़रूर होता है। उस तोहफे के माध्यम से ही लोग हमसे अपना मतलब निकाल लेते हैं। और इसी के साथ ये प्रोस ख़त्म होता है। Thank you.